नमस्कार, मैं महिमा आज आपको सुनाऊंगी सुप्रसिद्ध लेखिका डॉ संगीता झा की लिखी हुई कहानी, लालची औरत। अरे इतना तो जुर्म न ढा, मेरा पूरा बजट बिगड़ जाएगा। Don't be so greedy please Inu. I don't know, rakhi बंधवानी है तो पैसे तो देने ही पड़ेंगे भाई, नहीं तो कोई सस्ती बहन ढूंढ लो। कुछ तो रहम कर बहना। नो मीन्स नो, जल्दी बोलो, बंधवाना है कि नहीं? उसके बाद मेरे बेटे ईशान ने हथियार डाल दिए, अपना हाथ आगे कर कहा, चल तू भी क्या याद करेगी, बांध राखी। ये ईशु यानी ईशान और इनाया यानी ईनू की राखी के दिन की नोक झोंक थी। बेटा ईशान अभी अभी इंजीनियरिंग खत्म कर कैंपस इंटरव्यू से एक बड़ी कंपनी में नौकरी कर रहा था। अभी एक साल इंटर्नशिप चलनी थी, कल ही बेचारे के हाथ पहली तनख्वाह आई थी। आज लूटने चली थी उसकी छोटी बहन। ईशान इनाया से तीन साल बड़ा था। बचपन से ही ईशु अपनी बहन को बहुत प्यार करता था और उसका बहुत ख्याल भी रखता था। मुझे अभी भी याद है उसकी पाउटी तक साफ करने में मेरी मदद करता था। ईनू घर पर सबसे छोटी थी और सबकी चहेती भी। कोरोना के लॉकडाउन और डर की वजह से जहां पिछले डेढ़ साल से जहां ईशान वर्क फ्रॉम होम कर रहा था, वहीं इनाया भी ऑनलाइन क्लासेस अटेंड कर रही थी। दोनों भाई बहन आपस में लड़ते झगड़ते पर एक दूसरे पर जान भी छिड़कते थे। पहली बार राखी बंधवाने के बाद जब ईशान थोड़ा सा बुझा सा लगा, मेरे पूछने पर फीकी हंसी हंसते हुए कहा, लुटेरी है आपकी बेटी और लालची भी, लूट लिया मुझे। पूरे एक लाख रुपए अपने अकाउंट में ट्रांसफर करवा लिए कमीनी ने। कमीनी और लालची दो शब्दों ने मुझे बरसों पहले ला पटका। ठीक इसी तरह करीब पैंतीस साल पहले मैंने भी अपनी भाई की इसी तरह जेब खाली की थी। भैया ना तो उदास हुए और ना ही अम्मा से इसकी शिकायत की। मेरे भैया संतोष और मैं सविता दो भाई बहन हैं। भाई संतो मुझसे इसी तरह ढाई साल बड़े थे, पर शायद मैं सभी उनकी ही बेटी थी, अम्मा पापा की कम। भैया राम भगवान की तरह आदर्श बेटे और भाई थे। रोज रात पापा का पैर दबाते थे, अम्मा के साथ कभी कभी रोटी तक बिलवा देते थे। अगर कभी मुझे पैर दबाने कहा जाता तो मैं पापा के पैर में चुंटी काट देती। अम्मा से तो दूर भागती थी, न जाने कौन सा काम बता दें। मेरी ये बदमाशियां पापा और भाई का मन मोह लेती। भाई माँ को समझाता, रहने दो अम्मा, सभी शादी हो जाने के बाद हमें याद करेगी।
भैया मेरे ड्राइवर थे, यानी कहीं भी जाना हो, बेचारे साइकिल पर पीछे बिठा मुझे छोड़ आते। अपना सारा प्रोग्राम मेरी सहूलियत के अनुसार तय करते। मेरी हर कजिन और सहेली हमारे प्रेम को देखकर हैरान रहती। वे अक्सर कहती, इतना प्रेम तो नीति शिक्षा की पुस्तक में ही दिखाई देता है। हर राखी और भाई दूज अपने साल भर के जमा पैसे मुझ पर बिना उफ किए लौटा देते। अम्मा मेरा उजड्डपन देख जहाँ गुस्सा होती, वहीं पापा भाई की पीठ थपथपाते। इस तरह हम कब बड़े हो गए पता ही नहीं चला। भाई और मेरी शादी लगभग तय हो गई। भाई की शादी में भाभी के लिए लाई गई चीज़ों पर मैंने झपट्टा मार लिया और सबने फिर उसे मेरा बचपना ही माना, सिवाय भाभी के। पर वो भी चुप ही रही, शायद पापा के लिहाज से। मैं अपने घर और भाई अपनी ज़िंदगी में व्यस्त हो गए। पति मोहन का ट्रांसफ़र भाई के शहर के पास हो गया। अब भाई और मेरे शहर में बस से बस एक रात की दूरी थी। भाई की एक प्यारी सी बिटिया और मेरा प्यारा सा यीशु हमारी ज़िंदगी में आ गए। यीशु यानी मेरा बेटा और दिशा यानी भाई की बेटी की पहली राखी थी। मैंने भाई से अपने घर आने को कहा, लेकिन भाई ने मुझे बुलाया और कहा, रोमी यानी भाभी का भाई राखी बदमाने आने वाला है। बेहतर यही होगा कि मैं मैं ही पहुँच जाऊँ। मैं पति से लड़ वहाँ पहुँच गई। मेरे तो दिमाग में ये ही बात थी कि बहन भी राखी में भाई को कुछ देती है। अलबत्ता मैं भतीजी दिशा में खुद को देखती थी, सो उसके लिए एक पतली सोने की चैन ले ली। भाभी से छोटे उनके चार भाई बहन थे। भाभी सबसे बड़ी थी। उनसे छोटी दो बहनें और दो भाई थे। सारे पढ़ाई कर रहे थे। सबसे छोटा भाई भाभी को बहुत प्यारा था और वो राखी की वजह से पहले से मौजूद था। मेरे सारे सामान पर भाभी ने सरसरी निगाह डाली और समझ गई कि मैं लगभग खाली हाथ ही आई हूँ। रात को बाथरूम जाने के लिए उठी तो भाई भाभी के कमरे से आती हुई आवाज़ सुनी, जिसमें बार बार तुम्हारी बहन शब्द प्रयोग हो रहा था। चुपचाप दरवाजे से कान लगा तो सुना उसने मेरे पैरों के नीचे से ज़मीन खिसका दी। तुम्हारी बहन तो बड़ी लालची और साथ में कमीनी भी है। मुझे नफरत है इस औरत से। तुम भी ना उसकी वकालत ना करो, उसे सिर्फ़ पैसों से मतलब है। याद नहीं, तुम जो मेरे लिए साड़ी लाए थे शादी के पहले, उसने निकालकर अपने सामान में रख ली थी, जिसके लिए खुद अम्मा ने मुझसे माफ़ी मांगी थी। तुम शादी के पाँच साल पहले से नौकरी कर रहे थे, क्या था तुम्हारे अकाउंट में? अंडा? सब इसी कमीनी पर ही तो लुटाया है। याद करो, इसने तुम्हें बाल मजदूर की तरह उपयोग किया है। साइकिल पे बिठा बिठा के सहेलियों के यहाँ छोड़ते थे। तुम्हें उस घर में मिला ही क्या है? अभी भी जाते हो तो बाप के पैर दबाने लग जाते हो। और तो और टूट फूट रिपेयर कराने में लग जाते हो। जो तुम्हें रिस्पेक्ट मिलता है वो मेरे यहाँ से मिलता है।
मेरी माँ सिलबट्टे में हाथ से पीस तुम्हारे लिए डोसा बनाती हैं। तुम्हारी माँ की मिक्सी खराब हुई तो बड़े आए हैं ठीक करवाने के बजाय नई ले दी। मेरा भाई हम तीनों के लिए कपड़े ले आया है। और ये घटिया औरत, मुझे नफरत है इससे, लड़ाकू चुगलखोर। तुम भी तो बचपन से इससे नफरत करते हो। तुमने ही मुझे बताया या भूल गए, आज बड़ा प्यार आ रहा है। वो लगातार बोले जा रही थी, इससे आगे सुनने की हिम्मत नहीं थी। भाई जिसे मैं अपना सर्वस्व मानती थी, मुझसे नफरत, वो भी बचपन से। मेरा तो पूरा बचपन एक झटके में खत्म हो गया। चुपचाप चादर मुंह पर रख सोने की कोशिश करने लगी। मेरी सिसकियों ने मेरे प्यारे ईशू को जगा दिया। छोटा सा बच्चा मेरे आंसू पहुंचने लगा और अपनी तोतली जबान में कहता है, अम्मा लोना नहीं, ईचू है ना मम्मा का प्याला बेटा। उसे छाती से चिपकाने के बाद भी खुद को इतना असहाय महसूस किया, मानो अब इस दुनिया में मेरा कोई नहीं है। अम्मा पापा से ज्यादा संतो भैया को माना था। खैर, जब अपना ही सोना खोटा हो तो किसी से क्या शिकायत। एक ही रात में मैं नखरीली बहन से समझदार औरत बन गई और अब से भाई और मायके से कट गई। चुपचाप सुबह भाई को राखी बांधी और उसके दिए पांच सौ रुपए चेन के साथ ईशू के हाथ से दिशा को राखी बांधने के बाद पकड़ा दिए। दोपहर को भाई भाभी जा रहा था, मैंने फिर चुपके से फिर उनकी बातें उनके बिना जाने सुनी। भाभी ने उसे अपने सारे घर वालों के लिए न केवल कपड़े दिए बल्कि पांच हजार रुपए और मेरी दी हुई चेन देते हुए कहा, ये पांच हजार से माँ के लिए मिक्सी ले देना और वो भी सुमित की। ये चैन छोटी बहन के लिए भेज रही हूँ, पर हाँ सुनार से चेक करा लेना, कहीं ऐसा ना हो चांदी पर सोने की पालिश हो। भाई शायद शर्मिंदा हो रहा था, बोला, अरे सभी सुन लेगी, धीरे बोलो। भाभी गुर्राई, सुनने दो, मुझे डर है क्या? मैं तो चाहती हूँ कि सुन ले और दोबारा कभी हमारे घर ना आए। ये बातें भाभी का भाई भी सुन रहा था, पर उसने भी अपनी बहन को नहीं रोका। उसके बाद खुद से मैंने भाई के घर के दरवाजे खुद के लिए बंद कर लिए। भाई आगे बढ़ता गया, मैं पीछे छूटती गई। भाई से मुलाकात अम्मा पापा के मरने पर ही हुई। पति और बच्चों ने कभी पूछा ही नहीं कि एक रात की दूरी होने पर भी हम मामा के यहाँ क्यों नहीं जाते। मैंने अपना सारा बचपन उन पच्चीस सालों में कैद कर लिया जो मेरी शादी के पहले के थे। मेरी सारी कहानियां यादें वहीं आकर रुक जाती थीं। आज बेटे के मुंह से लालची और कमीनी सुन मेरे पर बरसों पुराने घाव ताजे हो गए। मुझे रोता देख फिर ईशु मुझे चुप कराने आया। मुझसे कहता है, आप भी ना मॉम, मुझे फलक ने कहा इनू को कभी रुलाना नहीं, राखी साल में एक बार आती है। मैं मामा की तरह खुदगर्ज नहीं हूँ और ना ही फलक मामी की तरह नीच। मेरे और ईनू के बीच कोई नहीं आ सकता, आप भी नहीं। मेरा सीना अपने बेटे ईशान और उसकी मंगेतर फलक के लिए गर्व से चौड़ा हो गया। सालों पहले राखी को ले सीने में बनी गांठें खुद ब खुद गल गईं।
दोस्तों, यदि आपको कहानी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरी वीडियो को like और share करना ना भूलें। धन्यवाद।